दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि भगवान की पूजा करते समय हम घंटी क्यों बजाते हैं? इसका भी बहुत सुंदर रहस्य है। यह तो आप सभी जानते होंगे कि भगवान विष्णु ने इस पृथ्वी पर 24 अवतार लिए हैं, लेकिन उन 24 अवतारों में से भगवान विष्णु के दो अवतार सबसे अधिक प्रसिद्ध हैं, जिनमें एक है राम अवतार और दूसरा है Krishna अवतार। आइए जानते हैं पूजा के समय घंटी बजाने का रहस्य। जब भगवान विष्णु ने द्वापर युग में Krishna जन्म लिया था तो सारा संसार बड़ा ही प्रसन्न था। भगवान धीरे धीरे बड़े होते गए और उनकी लीलाएं बढ़ती गईं। उन लीलाओं में से एक लीला है माखन चुराना। भगवान Krishna अपने समस्त सखाओं के साथ सारे ब्रज के घरों का माखन चुराते थे। सारी गोपियां माता यशोदा को आए दिन जताने आती थी कि तुम्हारा लल्ला माखन चोर है, लेकिन यशोदा माँ को उनकी बातें झूठी सी लगी। फिर एक दिन माँ यशोदा ने भगवान Krishna को घर से बाहर जाने से मना करते हुए कहा कि घर पर ही रहना, लेकिन भगवान Krishna मानने वालों में से नहीं थे। उन्होंने अपने ही घर में माखन चुराना प्रारंभ कर दिया। माता यशोदा रोज छीके पर माखन रखती और भगवान Krishna स्वयं खाते और अपने मित्रों को भी खिलाते। तब एक दिन माता यशोदा ने यह निश्चय किया कि यह पता यह पता लगाना ही होगा कि मेरे घर का माखन आखिर जाता कहाँ है। तब माता यशोदा ने छीके पर माखन के साथ साथ एक घंटी भी बांधी, ताकि यह पता चल सके कि जब भी माखन चुराने के लिए चोर आएगा तो घंटी अवश्य बजेगी और मैं उसे पकड़ लूँगी। और उस दिन भगवान Krishna माता यशोदा के हाथ में रंगे हाथों पकड़ आ गए। और उस दिन माता यशोदा ने भगवान Krishna को यह श्राप दिया कि जब भी तुम्हें भोग लगेगा तब तब घंटी बजेगी। और तब से किसी भी भगवान की पूजा करते समय उन्हें घंटी अवश्य बजाई जाती है, उसके बाद ही उन्हें भोग लगाया जाता है। राधे राधे। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में राधे राधे लिखना ना भूलें।